श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूं दर्शकों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, यदि आप पर बहुत अधिक कर्ज बढ़ गया है या किसी को आपने उधार पैसा दिया है और वह वापस नहीं कर रहा है, ऐसी परिस्थिति में आप मंगलवार के दिन इस एक उपाय को अवश्य करें। यकीन मानिए आपका वह कर्ज भी उतरेगा, साथ में ही जिस किसी ने भी आपसे पैसे लेकर रखे हैं और वह वापस नहीं कर रहा है तो वह स्वयं ही आपको आपका धन वापस लाकर देगा। इस उपाय को किस प्रकार से करना है आज के इस वीडियो में हम जानेंगे, लेकिन यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें। मंगलवार की शाम को आपको यह उपाय करना है, शाम के समय उपाय करना है और लगातार पाँच मंगलवार आपको उपाय करना है। इस उपाय के लिए क्या करना है, आपको सिंदूर लेना है। आपको दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन पर कि सिंदूर है, जी हाँ, सिंदूर आपको ले लेना है। इसी के साथ में क्या करना है, आपको चमेली का तेल लेना है। आप सभी जानते हैं हनुमान जी के मंदिर में चमेली के तेल का दीपक जलाया जाता है, या फिर आप चमेली का तेल भी बजरंग बली को समर्पित कर सकते हैं, सिंदूर भी समर्पित कर सकते हैं। उसी प्रकार से क्या करना है, आपको पाँच मंगलवार लगातार यह उपाय करना है। शाम के समय करना है, शुद्ध होकर आपको जाना है, यानी कि शाम के समय आप जब मंदिर जाएंगे ना तो आपको नहा धोकर स्नान आदि से निर्वित्र होकर स्वच्छ वस्त्र को धारण कर मंदिर जाना है। आगे क्या करना है, आपको नारियल दिखाई दे रहा होगा, वही पानी वाला आपको क्या करना है, नारियल ले लेना है। जो हम मंदिर में चढ़ाते हैं वही नारियल आपको ले लेना है। नारियल को लेकर सिंदूर में थोड़ा सा चमेली का तेल मिलाकर क्या करना है, आपको जो नारियल आपने लिया है ना, उस नारियल पर आपको स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है। ध्यान रखें, जो स्वास्तिक का चिन्ह बनाएंगे वह सही विधि से और सही तरीके से बना होना चाहिए, गलत तरीके से बिल्कुल नहीं बनाना है आपको। एक बार फिर से सुन लीजिए, आपको सिंदूर लेना है, सिंदूर में थोड़ा सा चमेली का तेल मिलाना है और उसके बाद नारियल पर आपको क्या करना है, स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है। उस चिन्ह को बनाने के बाद ये काम आप घर से भी कर कर लेकर जा सकते हैं या फिर मंदिर में जाकर भी स्वास्तिक का चिन्ह नारियल पर बना सकते हैं। और बजरंग बली के चरणों में आपको अपनी कामना करते हुए, अपनी karj mukti की कामना करते हुए या जिस किसी ने भी उधार लिया है उसे वापस करने की कामना करते हुए बजरंग बली के चरणों में आपको अर्पित कर देना है। यकीन मानिए, यह आपका जितना भी बड़ा कर्ज होगा वह धीरे धीरे उतर जाएगा, धन की आगमन होगा, धन की बरकत होगी और लक्ष्मी का आपके घर में वास होगा। पांच मंगलवार लगातार इस उपाय को करिएगा, पूरे श्रद्धा से, पूरे सच्चे मन से बजरंग बली के समक्ष इस उपाय को अवश्य करें। कामना आपकी अवश्य पूर्ण होगी, कर्ज से मुक्ति आपको अवश्य ही मिल जाएगी। धन्यवाद दर्शकों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।